आज हम एक साउंड सेंसर का इस्तेमल करेंगे अगर आपने Arduino का किट खरीदा होगा तो उस किट में आपको इस तरह का एक सेंसर दिखाई देगा अगर आपके किट में इस तरह का सेंसर नहीं है तो आप उसे Amazon से 1.500 रुपए तक खरीच सकते हो ये चार पिनो वाला सेंसर है इसके अंदर डिजिटल आउटपूट और एनलोग आउटपूट दोनों ही तरह के आउटपूट हमें मिलते हैं तो ये दूसरे तरह के एक्सपरिमेंट्स में हमें काम आ सकता है इसके अलवा आपको तीन पिनो वाले साउट सेंसर भी दिखाई देंगे जिसमें केवल डिजिटल आउटपूट ही होता है अगर आपके पास तीन पिनो वाला साउट सेंसर है तो उसका बीच वाला पिन यानि के दोनों साइड के दो पिन हैं, उनके ओपर D, O और A, O लिखा हुआ आपको दिखाए देगा, D, O याने Digital Output और A, O याने Analog Output. तो आज हम इस Sound Sensor का इस्तिमाल एक Switch की तरह करने जा रहे हैं, जो ताली बजाने से On या Off होता है, इसके लिए हम इसके Digital Output का इस्तिमाल करेंगे, इसके Analog Output का इस्तिमाल हम किसी और Experiment में करेंगे, इस Experiment को करने के लिए हमें सबसे पहले इस Sensor को Caliberate करना पड़ेगा, यानि के इसकी Sensitivity को Adjust करना पड़ेगा, अगर आप इस Sensor को देखें, तो इसके उपर आपको एक निले रंग का छोटा सा Square दिखाए देगा, ये एक Potentiometer है, Potentiometer के उपरी इससे में आपको एक छोटा सा Screw जैसा दिखाए देगा, ये इस Potentiometer का Knob है, इस Knob को घुमा कर हम इसकी Sensitivity को Adjust कर सकते हैं, तो इसकी Sensitivity को Adjust करना, यानि इसको Calibrate करना हम इसे कहेंगे, इसके लिए हमें इस Sensor को Power Supply से Connect करना पड़ेगा, तो इसकी जो बीच वाली दू पिन हैं, उन में से एक पर Plus लिखा हुआ है, और दूसरे पर GND लिखा हुआ है, तो इन पिनों को हम Arduino के Power के पिनों से Connect करेंगे, इसके लिए हम Male-to-female Jumper Wires का इस्तिमाल करेंगे, तो इस तरह से हम इसे Jumper Wires के Female Connector से Connect करेंगे, और इस Wires के जो दूसरे सिरे हैं, वो Arduino के Board के उपर GND और Plus 5V के Port से हम Connect करेंगे, इस तरह से Connect करने के बाद, Arduino के Board को या तो अपने Computer के USB Port से Connect करके, उसको Supply से जोड़ सकते हैं, या फिर अगर आपके पास इस तरह की Battery और उसका फोल्डर है, तो इसको भी आप उसे Connect कर सकते हैं, तो जब आप इसे पहली बार Connect करोगे, तो इसके उपर दो LEDs जलती हुई आपको दिखाए देंगी, एक लाल रंग की LED है और दूसरी हरे रंग की LED है, इन LEDs के उपर LED 1 और LED 2 लिखा हुआ आपको दिखाए देगा, यह जो हरे रंग की LED है, यह Potentiometer के बगल में होगी, तो यह LED जो है, हमको इस Sensor की Sensitivity Adjust करने के लिए एक Pointer का का काम करेगी, अगर हरे रंग की LED जलती हुई आपको दिखाए देती है, तो एक Screw Driver ले लिजिए, और उस Screw Driver से इस Potentiometer का जो Knob है उपर वाला, उस Knob को हलके से Left की और गुमाई यह, लेकिन यह जो Knob है, यह Single Turn वाला नहीं है, तो इसकी Sensitivity Adjust करने के लिए हमें इसे कहीं बार गुमाना पड़ेगा, तो हो सकता है, आपको 10 या 20 बार तक इस Knob को Left की और गुमाना पड़ेगा, इस Knob को आपको तब तक घुमाना है, जब तक कि उसके नीचे की जो हरे रंग की LED है, वो Off ना हो जाए, जब यह हरे रंग की LED आफ होती है, तो यह इसका Cut Off Point होगा, जैसे ही हरे रंग की LED आफ हो जाएगी, तो रुक जाएगा, और फिर इस Sensor के उपर जो Metal का हिस्सा दिखता है हमें, यह इसका Mic है, इसके सामने ताली बजा कर देखिए, तो जो हरे रंग की LED है, उसके अंदर आपको Flicker दिखाई देगा, यह बहुत ही थोड़े समय के लिए LED जलेगी, फिर बुझ जाएगी, अगर ताली बजाने पर भी LED नहीं जलती है, तो फिर दुबारा स्कूड आए और लेकर इस Potentiometer के Knob को हलके से दूसरी ओब रेने राइट के और घुमाईए, तो यहाँ पर आपको बहुत ही Fine Tuning करने पड़ेगी, तो आपके Sensor का आपको ऐसा Point ढूंडना पड़ेगा, जहाँ पर ताली की आवाज को यह Sensor रेस्पॉंड करेगा, तो कुछ बार, कुछ समय तक आप इसके साथ Experiment करोगे, इसका Point मिल जाएगा, तो पहली बार में थोड़ी सी दिक्कत हुई लगती है, लेकिन कुछ बार इसे गुमा कर देखने पर आपको इसकी आदत हो जाएगी, और फिर यह उतना कठिन नहीं लगेगा आपको, तो जैसे ही ताली बजाने पर सेंसर की हरी एलेडी आउन हो जाएगी, तब समझना कि आपका जो सेंसर है, वो Experiment के लिए तयार है, अब इसके बाद आप इस सेंसर को इसकी जो वायरे हैं वो अटा लीजिए, और फिर इसको इस Experiment का जो Circuit है, उस Circuit के इसाप से इसे Connect कर यहाँ पर आपको इस Experiment का Circuit डिखाए देता है, और फिर इस Circuit के बाकी सारे डिटेल्स आपको इसके आर्टिकल में दिखाए देंगे, यह आर्टिकल आपको इस वीडियो के टॉप राइट कॉर्णर में क्लिक करने पर एक कार्ड खुलेगा, उस कार्ड पर क्लिक करने पर आर सरकीट पूरा होने के बाद हमें Arduino के बोर्ड पर इसका प्रोग्राम भी अप्लोड करना पड़ेगा, इसका जो प्रोग्राम है उसका कोड भी मैंने आर्टिकल के साथ दिया हुआ है, आप उसे डाउनलोड कर सकते हो और डाउनलोड करके उसे डाइरेक्ली Arduino के बोर्ड पर अप्लोड कर सकते हो, इसके अंदर हमने एक टॉगल स्विच का कोड इस्तिमाल किया है, तो जैसे हम टाली बजाएंगे, तो टाली बजाने से जो सेंसर है, सेंसर का डिजिटल आउटपुट जो है वो एक्टिवेट हो जाएगा, और फिर सेंसर का जो डिजिटल और फिर दुबारा ताली बजाएंगे, तो अगर वह अन होगी तो आफ हो जाएगी, इस तरह से एक स्विच आउफ करने वाला इफेक्ट जो है, हम इसके द्वारा क्रेट कर सकते हैं, तो इस एक्स्प्रिमेंट में हमने केवल एक LED को आउफ करने का एक्स्प्रिमेंट किय तो रिले का इस्तिमाल करके हम इसे हाई पावर्ड इलेक्ट्रिक एक्क्विपमेंट को भी कंट्रोल कर सकते हैं, मैं किसी और एक्स्प्रिमेंट में आपको यह करके दिखाऊंगा, तो फिलाल आप एक LED को या किसी भी और इलेक्ट्रोनिक कॉम्पोनेंट को आउफ करने का experiment इस setup के साहेता से कर सकते हैं तो इस experiment के जो जरूरी details हैं वो आपको article में भी दिखाए देंगी तो आज हम इस experiment में यही रुखते हैं और फिर अगले वीडियो में हम एक नए experiment के साथ मिलेंगे आपको